बहुत समय पहले एक क्रो-मैग्नन लड़का हंसों की सुंदर चीखें सुन रहा था। तभी एक चमकदार उड़ती हुई वस्तु जंगल में गिरी और उसमें से एक सोता हुआ बच्चा निकला। वर्तमान समय में एक प्राथमिक विद्यालय के संगीत कक्ष में नोबिता की कक्षा शरद ऋतु संगीत समारोह के लिए रिकॉर्डर पीस स्वान एट्यूड का अभ्यास कर रही है। हालांकि नोबिता, जो रिकॉर्डर बजाने में अच्छा नहीं है, डो रे मी के स्केल में नहीं होने वाले नो नोट को बजाने के लिए अपने सहपाठियों द्वारा हंसा जाता है। नोबिता हैरान होकर घर लौटता है, लेकिन उसे पता चलता है कि doraemon ने अपने पसंदीदा डोरायाकी को पाने के लिए अमामा डायरी नामक एक गुप्त गैजेट का इस्तेमाल किया था। फिर वह डायरी का उपयोग स्कूल में संगीत कक्षाओं को खत्म करने के लिए करने की योजना बनाता है ताकि उसे रिकॉर्डर का अभ्यास न करना पड़े, और अमामा डायरी में लिखता है जिसे उसने अपनी डायरी से बदल दिया है, आज कोई संगीत नहीं था। यह मजेदार था। अगले दिन सत्रह जुलाई, नोबिता खुश है कि संगीत की कक्षा रद्द कर दी गई है, लेकिन doraemon, जिसने देखा है कि डायरी बदल दी गई है, उसे बताता है कि न केवल संगीत की कक्षाएं गायब हो गई हैं, बल्कि संगीत ही दुनिया से गायब हो गया है। नोबिता अभी भी एक उदासीन रवैया अपनाता है, कहता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन शहर में अराजकता फैल जाती है और लोग धीरे धीरे चिढ़ जाते हैं। ये देखकर नोबिता doraemon से रोता है और डायरी के पन्नों को फाड़कर दिन बचाने में कामयाब हो जाता है। इस बीच अंतरिक्ष विज्ञान संस्थान में जांच द्वारा वापस लाए गए चट्टानों और रेत से काले जीव निकलते हैं। जीव विभाजित होते हुए हिलना शुरू करते हैं। शाम को नदी के किनारे रिकॉर्डर का अभ्यास करते समय नोबिता एक रहस्यमयी लड़की से मिलता है। वह उसकी खूबसूरत गायन आवाज से प्रभावित होता है, लेकिन जब वह देखता है तो लड़की गायब हो गई है। जैसे ही नोबिता चारों ओर देखता है, हवा से प्रकाश के छोटे कण उड़ते हैं और नृत्य करते हैं। अगले दिन नोबिता, शिजुका, जियान और सुनियो नदी के किनारे रिकॉर्डर का अभ्यास कर रहे थे। लड़की फिर से दिखाई दी और गाना शुरू कर दिया। doraemon उन्हें देखने आया। नोबिता के खिलौने रोबोट्स से जुड़े हुए थे और मूड बूस्टिंग ऑर्केस्ट्रा भी शामिल हो गया और एक मजेदार संगीत कार्यक्रम शुरू हुआ। नोबिता और उसके दोस्त प्रदर्शन के बाद बहुत उत्साहित थे, लेकिन लड़की फिर से उनके ध्यान में आए बिना गायब हो गई। उस शाम नोबिता और उसके दोस्तों को एक रहस्यमयी पत्र मिला जिसमें लिखा था, हम आज रात स्कूल के संगीत कक्ष में तुम्हारा इंतजार करेंगे। उन्हें संगीत तैयारी कक्ष के दरवाजे से फेयर हॉल ऑफ फेम नामक जगह पर ले जाया गया। वहां उन्हें रहस्यमयी लड़की मिक्का मिली, जो कई बार दिखाई दी थी, और उसका रोबोट चैपिक जो उसकी देखभाल करता था। मिक्का और उसके दोस्त, जो म्यूजिका ग्रह से हैं, उन्हें संदेह है कि नोबिता और उसके दोस्त कलाकार हैं जो फेयर संगीत के विशेषज्ञ हैं और उन्हें फेयर हॉल ऑफ फेम को पुनर्जीवित करने के लिए बुलाया, जो ऊर्जा की कमी के कारण निष्क्रिय था। पहले तो समूह उलझन में था, लेकिन मिक्का की शुद्ध हृदयता को देखने के बाद वे सहयोग करने का फैसला करते हैं।
Doraemon के गुप्त gadget red thread of fate का उपयोग करते हुए जियान टुबा बजाता है, सुनियो वायलिन बजाता है, शिजुका बोंगो बजाता है और नोबिता रिकॉर्डर बजाता है। वे अपने संगीतकार लाइसेंस के साथ चुने गए उपकरणों के साथ भागीदार बन जाते हैं और समूह हॉल ऑफ फेम को पुनर्जीवित करने के लिए बाहर जाता है। समूह सूखी हुई हॉप नदी पर संगीतकार रोबोट मोत्सेल और बैच से मिलता है। फेयर और पर संगीत वाद्य यंत्र बजाकर वे फेयर एनर्जी उत्पन्न करते हैं और जलमार्ग में पानी का प्रवाह बनाने में सफल होते हैं। पुनर्जीवित ओटोमुशी फॉरेस्ट में एक और संगीतकार रोबोट ताकिरेन अपने मास्टर के खोने पर रो रहा है और नोबिता उसे एक दुखद प्रदर्शन के साथ ठीक करता है जो उसके दिल को छू जाता है। जंगल में कई कब्रें हैं जो मृतक मास्टर्स मुसिका लोगों की कब्रें हैं। कब्र का रखवाला ताकिरेन हैरान समूह को बताता है कि मुसिका ग्रह बहुत पहले एक बड़ी आपदा में नष्ट हो गया था, कि हॉल ऑफ फेम एक लाइफ बोट थी जिसमें कुछ मुसिका लोग और रोबोट थे और मिक्का हॉल ऑफ फेम में वर्तमान में जीवित बचा एकमात्र मुसिका व्यक्ति है। कपैक ने ये सब रहस्य बनाए रखा था ताकि मिक्का को चोट न पहुंचे। मिक्का, जिसने सच्चाई जान ली थी, अभी भी बहादुरी से व्यवहार करता है और नोबिता और उसके दोस्त मिक्का के व्यवहार से प्रभावित होते हैं और एक साथ आगे बढ़ते हैं। शहर में सोए हुए रोबोट जाग गए हैं। समूह जागृत रोबोट के साथ फेयर खेलता है, जिससे हॉल ऑफ फेम फिर से जीवित हो जाता है। फिर सुनियो और जियान एक काले जीव को ढूंढते हैं और उसका पीछा करते हुए फेयर फैक्ट्री में चले जाते हैं। फेयर फैक्ट्री का संचालक रोबोट वर्कन सुनियो और जियान को घुसपैठिया मानता है और उन्हें भूमिगत कर देता है। वहां बड़ी संख्या में काले जीव दिखाई दिए। वर्कनर के निर्देश पर जियान और सुनियो फेयर खेलकर उन्हें खत्म करने की कोशिश करते हैं, लेकिन फेयर उन विशाल जीवों के खिलाफ अप्रभावी है जो एक साथ आए हैं और वर्कनर पर भी हमला किया जाता है। नोबिता और उसके दोस्त जियान और सुनियो से मिलते हैं, जो अपनी जान बचाकर भागने में कामयाब रहे और कुछ समय के लिए पृथ्वी पर लौटने का फैसला करते हैं। अगले दिन Doraemon ने अपने सभी दोस्तों की नींद को नींद सोखने वाली बंदूक का उपयोग करके सोखने में मदद की। अपने प्राथमिक विद्यालय के समापन समारोह के बाद नोबिता हॉल ऑफ फेम में जाने के लिए हसल विंडो को बंद कर देता है और अपनी गर्मी की छुट्टियों का होमवर्क जल्दी से निपटाता है। रात के समय नोबिता ने Doraemon से एक ऐसा उपकरण निकालने के लिए कहा जिससे उसे रिकॉर्डर संगीत वाद्य यंत्र बजाना आसान हो सके, लेकिन Doraemon ने इस आधार पर मना कर दिया कि ऐसा कोई उपकरण नहीं है और नोबिता से अभ्यास जारी रखने के लिए कहा। फिर वह आधी रात को बाथरूम में रिकॉर्डर का अभ्यास करता है। प्रदर्शन सुनते सुनते Doraemon सो जाता है। एक काला प्राणी उसके बिस्तर में घुस जाता है। अगले दिन Doraemon अपने गले में कुछ अजीब महसूस करने के बावजूद एनीवेयर डोर का उपयोग करके नोबिता और अन्य लोगों के साथ हॉल ऑफ फेम की ओर जाता है। नोबिता अपना रिकॉर्डर भूल जाता है और उन्हें इसे प्राप्त करने के लिए टाइम स्पेस चेंजर के साथ अस्थायी रूप से समय और स्थान बदलना पड़ता है, लेकिन समूह हॉल ऑफ फेम के दिल मंदिर में पहुंच जाता है। वहां उन्हें कपैक के गुरु और उस्ताद कंडक्टर वेंटो मिलते हैं।
वेंटो ने संगीत की शीट पर संगीत का एक टुकड़ा लिखते समय काम करना बंद कर दिया था, लेकिन doraemon की गुप्त गैजेट द्वारा उसे बहाल किया गया और पुनर्जीवित किया गया। वह नोबिता और अन्य लोगों को बताता है कि फे के निजी प्रदर्शन म्यूजिका में निषिद्ध थे, जिसने शोर नामक एक विशाल अंतरिक्ष जीवन रूप को आकर्षित किया और नष्ट हो गया। doraemon, जो अजीब तरह से व्यवहार कर रहा है, को पता चलता है कि वह शोर के बीजाणुओं से संक्रमित हो गया है और उसे बताता है कि शोर का मुख्य शरीर पृथ्वी के पास आ रहा है। जबकि नोबिता के एडवांस डायरी के उपयोग ने पृथ्वी को एक ऐसी दुनिया में बदल दिया था जहां संगीत गायब हो गया है। शोर के बीजाणु जो अंतरिक्ष और अंतरिक्ष विज्ञान की जांच संस्थान द्वारा बरामद सामग्री के साथ मिश्रित हो गए थे, गुप्त रूप से सक्रिय थे और पृथ्वी पर गुना कर रहे थे, जहां इसका कमजोर बिंदु फार्ले मौजूद नहीं है। इनमें से एक बीजाणु doraemon के मुंह में घुस गया जब वह सो रहा था, जिससे असामान्यता पैदा हो गई। शोर से छुटकारा पाने के लिए हॉल को पूरी तरह से बहाल किया जाना चाहिए। मुख्य स्विच मुसिका बांसुरी पर बजाया जाना चाहिए, जो मिक्का की जुड़वा बहन को दी गई थी, जिसे चालीस हजार साल पहले पृथ्वी पर भेजा गया था। ये सोचते हुए कि बांसुरी अब कहाँ है, शिजुका को संगीत कक्षा में सीखी गई एक बात याद आती है। दुनिया का सबसे पुराना संगीत वाद्य यंत्र हंस की हड्डी से बनी बांसुरी है। ये यूनो संग्रहालय में है। उसे यूनो के एक संग्रहालय में एक हंस की हड्डी की बांसुरी मिलती है और वह ओमोइडेकोरोन के साथ उसे खोजता है, लेकिन यह मुसिका की बांसुरी नहीं है। जब वह फिर से परेशान होता है तो सुनियो नोटिस करता है कि गायिका मीना का गाना मुसिका की लोरी जैसा लगता है और मिक्का मीना से मिलने जाता है, जो जापान में विश्व भ्रमण पर है। मीना कहती है कि बांसुरी उसकी दादी द्वारा उसे दिया गया एक आकर्षण है, लेकिन वह एक प्रशंसक के अनुरोध के रूप में तुरंत सहमत हो जाती है और इसे मिक्का को उधार दे देती है। मीना वास्तव में मिक्का की बहन की वंशज है। doraemon शोर के बीजाणुओं से संक्रमित हो जाता है और अंततः काम करना बंद कर देता है। नोबिता और उसके दोस्त doraemon को ठीक करने के लिए एक खाली जगह में संगीत बजाते हैं, लेकिन क्योंकि हर कोई अपनी पसंद से बजाता है, इसलिए सामंजस्य टूट जाता है और यह ठीक नहीं चलता। अंत में जयान और सुनियो विफलता के लिए नोबिता को दोषी ठहराते हैं और शिजुका उन्हें डांटती है, जिससे एक असहज माहौल बन जाता है। जियान नोबिता को खेलने से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वह चिल्लाता है, मैं doraemon को भी ठीक करना चाहता हूँ, मैं सबके साथ खेलना चाहता हूँ, और बेताबी से रिकॉर्डर बजाना जारी रखता है। शिजुका और दूसरे जो देख रहे थे, वे अपना संयम वापस पा लेते हैं और नोबिता के साथ बजाते हैं, और मिक्का भी गाना शुरू कर देता है। आखिरकार उसके मुंह से शोर के बीजाणु निकल जाते हैं और doraemon सामान्य हो जाता है और नोबिता और दूसरे लोगों के साथ हॉल ऑफ फेम की ओर भागता है। समूह हॉल ऑफ फेम में वापस लौटता है, लेकिन मीना ने मिक्का को जो बांसुरी दी थी, उसका एक टुकड़ा और एक स्वर गायब है। फिर नोइस प्रकट होता है और मिक्का और नोबिता पर हमला करता है। नोबिता बेताबी से इसे बजाता है, लेकिन डू नोट अभी भी नो बन जाता है, लेकिन किसी कारण से हॉल ऑफ फेम बहाल हो जाता है।
हॉल ऑफ फेम को बहाल करने के लिए जरूरी आखिरी नोट वह नो नोट है जिसे नोबिता रिकॉर्डर पर बजाता है। पृथ्वी की ओर बढ़ रहे शोर को दूर भगाने के लिए नोबिता और उसके दोस्त फेयर के संगीतकारों के साथ, जिसमें मिक्का और वेंटर शामिल हैं, सिम्फनी ऑफ द अर्थ का प्रदर्शन करते हैं, जो कपैक द्वारा पृथ्वी पर बहुत सारा संगीत सुनने के अपने अनुभव के आधार पर रचित एक टुकड़ा है। पहले तो ऐसा लगता है कि वे कमजोर पड़ गए हैं और शोर को भगा दिया है, लेकिन शोर जल्दी से वापस आ जाता है और नोबिता और उसके दोस्तों को अंतरिक्ष में उड़ा देता है, जहां हवा नहीं है और यह पूरी तरह से शांत है। हालांकि उन्हें खिलौनों के बजने की आवाज़ सुनाई देने लगती है। नोबिता और उसके दोस्त फिर से अंतरिक्ष में खेलते हैं और शोर को दूर भगाने में सफल होते हैं। doraemon को आश्चर्य होता है कि अंतरिक्ष में आवाज़ क्यों गूंज रही है, लेकिन फिर स्पेस टाइम चेंजर गिर जाता है। जब doraemon शोर से लड़ने के लिए लापरवाही से अपने गुप्त गैजेट और कबाड़ को बाहर फेंकता है, तो स्पेस टाइम चेंजर गलती से सक्रिय हो जाता है और जिस स्थान पर इसे बदला जाता है वह कल रात आधी रात को बाथरूम है जब नोबिता अपना रिकॉर्डर लेने गया था जिसे वह भूल गया था। इसके अलावा अंतरिक्ष का आकार भी बेतरतीब ढंग से समायोजित किया गया था और पृथ्वी सहित आसपास का स्थान बाथरूम में तैर रहा था। और ये घटनाएं एडवांस डायरी के कारण हुई जिसे नोबिता ने हसल विंडो में अपनी गर्मी की छुट्टियों का होमवर्क पूरा करते समय अपनी डायरी समझकर लिखा था। डायरी की सामग्री थी, आज हम सभी ने एक साथ स्नान किया, यह मजेदार था। उसके बाद मिक्का हॉल ऑफ फेम के साथ पृथ्वी से चली गई। जब वह अपने दोस्त के बारे में सोचते हुए उदास होकर अंतरिक्ष में देख रही थी, तो कपैक उसे देखने के लिए दौड़ा। जब वह और नोबिता और अन्य लोगों ने शोर को दूर करने के लिए फौले बजाया, तो उन्हें एक अन्य जहाज से संकेत मिला जो म्यूजिका से बच गया था। मिक्का म्यूजिका में दोस्त पाकर खुश थी और उसने पृथ्वी पर नोबिता द एल्डर ब्रदर के प्रति नहीं, बल्कि बिग ब्रदर नोबिता के प्रति अपना आभार व्यक्त किया। इस बीच तेरह सितंबर को गर्मी की छुट्टियों के अंत में एक प्राथमिक विद्यालय में शरद ऋतु संगीत समारोह आयोजित किया जा रहा था। बच्चों का स्वान एट्यूड का प्रदर्शन नोबिता द्वारा नो का स्वर बजाने के साथ समाप्त हुआ। फिर संगीत कक्ष की खिड़की से पराक्रम ऊर्जा के कण आकाश में उड़ गए। वे नो अक्षर के थोड़े असामान्य आकार में थे।